नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर दोस्तों नमस्कार हर हर महादेव जय शिव शंभू दोस्तों 16 अगस्ट अधिक मास सावन की आखरी अमावस्या के दिन तुलसी में बांध दे ये एक चीज जन्मों की गरीबी होगी दूर जीवन में होगा चमतकार रातों रात आपकी किस्मत पलट जाएगी और हो जाएंगे माला माल दोस्तों करीब 400 वर्षों बाद अध्भुत महासन योग बन रहा है और 4 जुलाई से सावन का पवित्र महीना शुरू हो चुका है और 31 अगस्त को समाप्थ हो जाएगा सावन के महीने में इस बार शिव जी की सरवाधिक क्रिपा बरसेगी क्योंकि इस साल 8 सावन सुमवार वर्ष है इसमें 4 सुमवार वर्ष और 4 सावन अधिक मास वरत सावन मास में माल मास या पुरुशोत्तम मास की वजह से इस बार 4 नहीं बलकि 8 सुमवार के वरत किये और पांचवा वरत 7 अगस्त 6 सोमवार वरत 14 अगस्त और 7 वा 21 अगस्त ऐसे में सबसे अंत में 28 अगस्त को 8 वा सोमवार वरत किया जाएगा जो की 31 अगस्त को सावन समाप्थ हो जाएंगे दोस्तों अगर आप भी महादेव की कृपा अपने जीवन में पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों सावन का महीना बहुत ही पवित्र महीना होता है सावन का पवित्र महीना भगवान भोले नाथ और माता पार्वती का महीना होता है सावन का महीना गंगा जल की तरह पवित्र माना जाता है और इस पवित्र सावन के महीने में जो भी भक्त सच्चे भाव से सच्चे मन से मया पारवती और भोले नाथ की शरण में जाते हैं, उनकी हर मनोकामना ये हर इच्छाए भोले नाथ और माता पारवती जरूर पूरी कर शिव पुरान में बताया जाता है कि सावन के पवित्र महीने में घर परिवार में किसी एक सदस्य को एक तामबे के लोटे में जल भर कर और उसमें थोड़ा सा गंदा जल और मिश्री डाल कर शिवलिंग पर चढ़ाने से भोले बाबा आपको धन से माला माल कर देते हैं, क्यो जल अवश्य अर्पित करना चाहिए। क्योंकि शिव और मा पार्वती जगत्पिता है, एक बार आप सच्चे दिल से पुकार कर तो देखिए शिव दोड़े चले आएंगे दोस्तों वैसे तो भगवान भोलेनात की पूजा में तुलसी का प्रयोग नहीं किया जाता है, पर इस बार सावन के पहले सुमवार को त तुलसी के संबंध में शास्त्रों में बताए गए महत्वपूर्ण नियम जानते हैं तुलसी की पूजा कैसे करनी चाहिए, तुलसी को जल कैसे देना चाहिए, तुलसी के पास कौन सी वस्तुएं रखना शुब होता है, कई महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना आवश् इसके अलावा अगर आप तुलसी के नीचे ये एक चीज बांध देते हैं, तो आपको मा तुलसी का धेर सारा आशिरवाद मिलता है और आपके घर में महालक्ष्मी जी सदैव ही निवास करती है। इस पौधे की पूजा करने से लाभ भी अवश्य मिलता है। लेकिन यदि आप तुलसी को घर में रखने के साथ ही उसके नीचे में ये एक चीज बांध देते हैं, तो आपको तुलसी लगाने का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है, क्योंकि इसे एक चीज के बिना तु में तुलसी की पूजा करने से भगवान श्री विश्नु और माता लक्ष्मी जी अती शीघर ही प्रसन्न हो जाती है, और आपको आशिरवाद मिलता है, और जीवन में वो खुशिया मिल जाती है, जिसके आप हकदार हैं। लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज बांध ना भी है, जरूरी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप से एक विंती करते हैं कि विडियो को लायक जरूर करियेगा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिखें जय महालक्ष्मी जय मा तुलसी मा के लिए एक लायक तो बनता है, मा की कृपा सदैव आप पर बनी रहे, दोस्तों भा पर्मिक अनुष्ठानों और तांतरिक प्रयोग में इसका उप्योग होता है। प्राणों में तुलसी को भगवान श्री विश्नु जी की पतनी होने का गौरव मिला है। इसके साथ तुलसी जगत जन्नी भी है। परमात्मा के अनेक दुलर्ग वर्दान में से एक है। तुलसी की पूजा करने से महापातक भी उसी प्रकार नश्ठ हो जाते हैं, जैसे सूर्य के उदे होने पर अंधकार नश्ठ हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है, उस घर में सुख, शांती और समरिध्धी बनी रहती है भगवान विश्णुजी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना बहुत ही जरूरी माना जाता है, क्योंकि इसके बिना पूजा और भक्ती अपूर्ण मानी जाती है, दोस्तों। इन्ही कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा लगभग होन जरूरी है। चाहिए। कई लोग ये भी गलतिया कर देते हैं कि तुलसी की चुनरी काफी पुरानी हो जाती है। बाफट जाती है और फिर बाद में कई लोग एक आजशी या फिर किसी शुभ अफसर पर ही चुनरी को बदलते हैं। लेकिन ऐसा करना बहुत ही गलत माना जाता है। चुनरी ना केवल त्योहारों पर पहनना चाहिए बलकि आपको हमेशा मातारानी को साफ सुथरी चुनरी ओढ़ाना चाहिए। चुनरी के माता अच्छी नहीं लगती है। दोस्तों तुलसी के पास ये चीज कभी ना रखे तुलसी के पास आप शिवलिंग ना रखे और ना ही गणेश जी की प्रतिमा रखे शिवलिंग के पास और तुलसी माता के पास कपड़े कभी ना सुखाए क्योंकि जब भी आप अपने कपड़े सुखाते हैं तो उससे जो पानी गिरता है वो अशुगता लाता है और घर में नकारात मकता फैलती है तो ऐसे में भूल कर भी तुलसी के पास और शिवलिंग के कपड़े कभी नहीं सुखाना चाहिए। कभी नहीं डालना चाहिए। पाप लगता है दोस्तों रविवार के दिन भी तुलसी को छूना वर्जित माना गया है। दोस्तों कोई विशेश मनोकामना है, जीवन में अगर उपलब्धिया नहीं प्राप्थ हो रही है, जीवन में कोई कष्ट है। माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्थ करनी है, तो आपको निश्चित तौर पर पूर्णिमा के दिन तुलसी में आप एक लाल मौली धागा ले ले। लाल मौली धागे में आप पांच हल्दी की गांठ बांध लें और अपनी मनोकामना बोलते हुए तुलसी के नीचे आप बांधे। आपकी जो भी मनोकामना हो, नौकरी को लेकर हो, परेशानी को लेकर हो, करजे को लेकर हो, संतान को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो और विवाह को लेकर हो तो ऐसे में आपको लाल मौली धागा लेना है धागे में पांच हल्दी की गांठ बांध कर तुलसी में आपको नीचे बांधना है, इससे रातों रात करोरपती बन जाओगे आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी और एक महीने के अंदर ही आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाएगी माता लक्ष्मी की क्रिपा बरसेगी कभी भी धन की कमी नहीं होगी दोस्तों वैसे अगर आप चाहे तो सावन के महीने में भी तुलसी में लाल मौली धागा अवश्य बांध सकते हैं इससे वो सभी आपकी इच्छाएं पूर्ण होंगी जो आपके हिड़य में है लाल मौली धागा बांधने से विशेश उपलब्धिया प्राप्थ होती है माता लक्ष्मी की क्रिपा बरसती है घर में दुख दर्द तकलीफ दूर होती है और भयंकर कष्टों का नाश होता है दुखों का नाश हो जाता है बीमारियों का नाश हो जाता है तो आप माता तुलसी के पास एक लाल मौली धागा जरूर बांधें अपनी मनोकामना बोलते हुए इससे विशेश लाब होगा और साथ ही साथ कोई विशेश मनोकामना या धन प्राप्ती की इच्छा है या फिर आप चाहते हैं घर में सुख समरिधी हमेशा बनी रहे तो ऐसे में अगर आपके पास लाल मौली धागा नहीं है तो आप कोशिश क करें कि एक लाल चुनरी ही बांध दें लाल मौली धागा अगर नहीं मिलता है तो आप चुनरी अवशे बांधें इससे भी आपको महा विशेश लाब होगा तो दोस्तों यह छोटा सा उपाय आप जरूर करिएगा दोस्तों सावन के इस पवित्र महीने में जिन्स व्यक्त को पांच संकेट मिल जाए तो इससे यह पता चलता है कि महादेव आपकी भक्ती से बहुत प्रसन्न है और आपको धनी होने से कोई भी नहीं रोक सकता चलिए जानते हैं नंबर एक बैल का दरवाजे पर आना दोस्तों नंदी महाराज भगवान भोलेनात के वाहन है नंदी को भगवान शिव का द्वारपाल भी कहा गया है नंदी महाराज को बुद्धी और ज्यान का प्रतीक माना गया है शिव के मंदिर के बाहर हमेशा नंदी महाराज बिराजित रहते हैं लेकिन अगर सावन के इस पवित्र महीने में अचानक से नंदी महाराज आपके दर्वाजे पर आ जाएं और घर की चोखट को सींग मारने लगे तब आपको समझ लेना चाहिए कि भगवान शिव आपके घर में आने वाले हैं ये उनके आने का एक संकेट है भगवान शिव आपकी भक्ती से बहुत प्रसन्न है और आपके घर में खुशिया आने वाली है आपको धनी होने से कोई नहीं रोक सकता लेकिन याद रहे नंदी महाराज को तिलक लगा कर मीठा भोग जरूर खिलाएं नंबर दो सावन के पवित्र महीने में अचानक से आपके सपनों में अगर शिवलिंग दिखाई दे जाए अर्थात भगवान शिव दिखाई दे तो इससे आपको समझना चाहिए कि अब आपके जीवन से परिशानियों का अंत जल्दी हो जाएगा भगवान शिव आपकी सच्ची आराधना भगती से बहुत खुश हैं और वो आपके घर में आने वाले हैं ऐसे में याद रहे शिव की भगती में कोई भी कमीना आने दें घर को गंदा ना रखें क्योंकि आपके घर में भगवान शिव पधारने वाले हैं नमबर तीन शास्त्रों के अनुसार माना गया है कि नीलकंट पक्षी भगवान शिव का प्रतीक है अगर आपके घर में सावन के महीने में नीलकंट छत पर आकर बैठ जाए तो उसे भूल कर भी मत भगाना क्योंकि ये भगवान शिव का प्रतीक माना गया है ऐसे में आपको खुश हो जाना चाहिए क्योंकि भगवान शिव आपकी भक्ती से बहुत खुश है शास्त्रों में बताया गया है कि नीलकंट अगर मनुष्य के घर पर आकर बैठ जाए तो ये घर में साक्षाक महादेव शिव के आने का संकेत है अब आपके बुरे दिन जाने वाले हैं कहते हैं भगवान श्री राम ने इस पक्षी के दर्शन करने के बाद ही रावन पर विजय प्राप्त की थी दम पर चार सावन के पवित्र महीने में धर में काला साम्प निकलाए तो इसे बहुत ही शुभकारक माना गया है इसे बिलकुल भी ना मारे ये भगवान शिव के आने का संकेत है जिनकी भक्ति से महादेव प्रसन होते हैं उन्हें महादेव किसी खास अफसर पर अपने दर्शन देते हैं सावन का महीना बहुत ही पवित्र महीना माना गया है यही वो महीना है जिसमें भगवान शिव धर्ती पर आते हैं और उसी घर में अपना आवास बना लेते हैं जो सच्चा भक्त होता है सपनों में किसी मंदिर में नाग नागिन का जोड़ा देखना बहुत ही शुभकारक माना गया है यह घर में शिव के आने का संकेत है अब आपके खुश होने का समयाया है नंबर पाँच सावन के शुभ अफसर पर सुमवार के दिन डमरू की आवाज या घंटियों की आवाज सुनाई दे तो यह अत्यंत शुभकारी माना गया है इसका अर्थ यह है कि भगवान भोलेनाथ आपसे प्रसन्न है और जल्दी आपके घर और जीवन में प्रवेश करने वाले हैं जिससे आपका आर्थिक संकट दूर होकर जीवन में सुख समरिध्धी आने वाली है महादेव आपसे बहुत खुश है दोस्तों महादेव की कृपा पाने के लिए एक बार भगवान शिव का जैकारा जरूर लगाएं हर हर महादेव ओम नम शिवाय भगवान शिव के लिए एक लाइक तो बनता है आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी माता रानी से आप कितना प्यार करते हैं एक लाइक करके बताएं और कमेंट में लिखे जए माता तुलसी तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात होगी एक नए और ताजा एपिसोड में अब तक के लिए नमस्कार